अक्सर ऐसा देखा गया है जो जब भी कोई पर्सन अपना नया जॉब स्टार्ट करने जाता है या फिर वो फ्रेशर है और अपना पहला जॉब स्टार्ट कर रहा है तो उसे बहुत confusion होती है जो उसकी salary किस बेसिस पे होनी चाहिए। अक्सर ये देखा गया है और ये एक जनरल प्रैक्टिस में है जो एचआर हमेशा CTC के ऊपर बात करती हैं, जो आपकी CTC क्या थी वहाँ पे और यहाँ पे आपको क्या CTC मिलेगा नई कंपनी के अंदर। तो इससे रिलेटेड मैं आपसे तीन बातें डिस्कशन करूंगा, जो CTC एक्चुअल में होता क्या है, साथ ही इससे रिलेटेड क्या लीगल प्रोविजन है, और अगर आप किसी कंपनी में थर्ड पार्टी पेरोल पे अगर आप अपॉइंट हो रहे हो तो उस टाइम आपके ऊपर क्या लीगल प्रोविजन एप्लीकेबल हो सकते हैं। तो इन तीन बातों पे मैं आपसे डिस्कशन करूंगा। तो वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पे क्लिक कर लेना, ताकि इससे रिलेटेड जो भी लीगल प्रोविजन हो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। अगर हम CTC के फुल फॉर्म के बारे में बात करें तो CTC का मतलब हुआ cost to company. इसका मतलब है जो कंपनी अपने मुताबिक जो भी एक्सपेंसेस आपके ऊपर करती है वो उसका कॉस्ट हो गया आपके लिए और वो इस पे चार्ज कर सकती है। और इसके साथ में आपको ये भी क्लियर कर दूं कि CTC में किसी भी तरह का कोई भी लीगल प्रोविजन नहीं है, हमारे Labour Law के अंदर कहीं भी इसे डिफाइन नहीं किया गया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि कंपनी अपने मुताबिक CTC का डेफिनेशन बना सकती है, यहाँ तक कि वो आपके ऊपर वो सारे एक्सपेंसेस, जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर आपके ऊपर वो मॉर्निंग का टी आपको प्रोवाइड कर रही है, अगर उसके एक्सपेंसेस हो रहे हैं तो वो मॉर्निंग का टी भी आपके CTC का पार्ट हो सकता है, कंपनी वो भी चार्ज कर सकती है। जनरली ये देखा गया है जो CTC में क्या पार्ट्स ऐड होते हैं, तो आपका बेसिक hra, डीए ये पार्ट तो रहते ही हैं, साथ ही इसमें आपका पीएफ, ईएसआई जो भी आपका डिडक्शन हो रहा है, या आपको कोई labourwelfare fund आपसे डिडक्शन किया जा रहा है, या आपका प्रोफेशनल टैक्स डिडक्ट हो रहा है, या किसी भी तरह का जो भी लीगल टर्म में आपका डिडक्शन हो रहा है, वो सारे के सारे CTC का आपका पार्ट हो सकता है। इतने सारे डिडक्शन होने के बाद जब आपकी salary की बात होती है तो आपको कहा जाता है जो आपकी salary 5 लाख होगी या 7 लाख होगी, लेकिन वो घट करके 50% पे आ जाती है। मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपकी salary 7 लाख रुपीस है, लेकिन उसमें बहुत सारे ऐसे पार्ट ऐड किए गए हैं जो कि आपके इन हैंड का पार्ट नहीं बन सकता है। जैसे कि मान लीजिए आपका ईएसआई, पीएफ जो डिडक्शन हो रहा है, साथ ही आपके ऊपर जो भी एक्सपेंसेस किए जा रहे हैं वो सारे पार्ट डिडक्ट करके आपका जो in hand salary है वो उसका 50% आ रहा है। तो यहाँ पे मेरा रिकमेंडेशन है जो जब भी कभी आप अपनी salary के बारे में डिस्कशन करने जाएं तो आप अपने ऑफर लेटर के अंदर अपने ग्रॉस रिसिप्ट से रिलेटेड, इन हैंड से रिलेटेड चीज़ें जरूर डिस्कशन करें और इस चीज़ को इन हैंड पे ही डिसाइड करें जो आपकी in hand salary मंथली क्या होगी और उसके बेसिस पे आपका ईयरली पैकेज क्या बनेगा। ये सारी बातें इन हैंड पे डिसाइड करें, क्योंकि आपका in hand salary ही आपको मंथली रिसीव होगा। और ये कंफर्मेशन आप बाय मेल ज़रूर लें, क्योंकि अक्सर ऐसा देखा गया है जब वर्बली डिस्कशन करने के बाद आपको वो अमाउंट नहीं मिल पाता जो आपका वर्बल डिस्कशन में कहा गया था। तो इसके लिए जब भी कभी आप अपने ऑफर लेटर को एक्सेप्ट करें तो उससे पहले उनसे मेल पे कंफर्मेशन जरूर लें जो आपको क्या अमाउंट रिसीव होना चाहिए। अगर हम बात करें यहाँ पे थर्ड पार्टी पेरोल की, तो ऐसे कंडीशन में कोई फर्स्ट कंपनी आपको हायर करती है और किसी दूसरी कंपनी में आपको वहाँ पे जाकर के जॉब वर्क करना होता है, अपना काम करना होता है। मतलब पहली कंपनी तो आपको हायर कर रही है, लेकिन उस कंपनी के अंदर आपको जॉब नहीं करना है, आपको किसी दूसरी कंपनी में जाके जॉब करना है। तो यही हो गया आपका थर्ड पार्टी पेरोल। ऐसे कंडीशन में आपको फर्स्ट कंपनी से कंफर्म करना पड़ेगा जो आपकी इन हैंड salary क्या होगी, क्योंकि अक्सर ऐसा देखा गया है कि जो भी सेकंड कंपनी अगर किसी एम्प्लॉय को हायर कर रही है, वो भी थर्ड पार्टी पेरोल पे, तो वो एज अ प्रोफेशनल किसी को हायर करती है, जिसके कारण वो बहुत सारे बेनिफिट उन्हें प्रोवाइड नहीं करती और उनका प्रोफेशनल टैक्स भी डिडक्ट करती है, तो वो भी आपका CTC के पार्ट से डिडक्ट हो सकता है। तो इसके बारे में भी आप डिस्कशन जरूर करें। ये थर्ड पार्टी पेरोल एक बहुत बड़ा टॉपिक है, इसमें मैं एक सेपरेट वीडियो बना करके आपको उसको पूरा एक्सप्लेन करूंगा कि इसमें आपको क्या बेनिफिट मिल सकते हैं Labour Law के अकॉर्डिंग और क्या बेनिफिट्स हैं जो कि आपको नहीं मिल सकते हैं। तो ये सारे जानकारी के लिए आपको मेरे चैनल के साथ जुड़ना होगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करना होगा, ताकि वो सारे वीडियो जो इस लीगल प्रोविजन जो Labour Law से रिलेटेड हैं वो सारे के सारे आप तक सबसे पहले पहुंच पाए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।